Hello and welcome to TV KA PATAKA. यहाँ पर हम आपको देते हैं सीरियल गुम hai kisi ke pyaar से जुड़ी हर अपडेट। दोस्तों, सीरियल गुम hai kisi ke pyaar में में सुरेखा सभी को कहीं ना कहीं पसंद तो करने लगी है, लेकिन उसके दिल में सभी के लिए अभी भी भोसले खानदान की बहू बनाने की जगह नहीं है। पर अब gudi padwa में वो सोच रही है कि ishaan और reeva से करवाएगी पूजा, जबकि होती है पूजा जोड़े के साथ, यानी कि पति पत्नी करते हैं पूजा। अब ऐसे में यहाँ पर आएगा बड़ा twist, क्योंकि ishaan reeva के साथ नहीं बल्कि अपनी असली पत्नी के साथ, यानी कि savi के साथ पूजा करने वाला है। क्या होने वाला है और कैसे होने वाला है, पूरी खबर हम आपको हमारी इस रिपोर्ट में बताएंगे। लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब, आप ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी आप ज़रूर दबा दें। दोस्तों, सीरियल गुम hai kisi ke pyaar में में अब यहाँ पर बहुत बड़ी चाल चलने वाली है सुरेखा, यानी कि अक्का साहेब। अक्का साहेब ये चाहती है कि gudi padwa की पूजा ishaan savi के साथ ना करके reeva के साथ करे, और ये बात उसने reeva की माँ को बोल भी दी है। लेकिन अब कहानी में बड़ा twist आ जाएगा, क्योंकि ishaan पूजा करने के लिए जब खड़ा होगा तो पंडित सीधा savi को बुलाएंगे। पंडित ये कहेंगे कि ishaan की धर्मपत्नी यानी कि savi, आप आगे आ जाइए, जिसके बाद savi आगे आएगी और पूजा करने लगेगी। ऐसे में सुरेखा का मुंह बनेगा और सुरेखा ये कहने वाली है कि पंडित जी, यहाँ पर हमारी reeva भी बेटी जैसी है, तो हम चाहते हैं कि वो भी इनके साथ पूजा करे। लेकिन पंडित मना कर देगा और सीधा ये कहेगा कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, पहले जोड़े से पूजा होगी, फिर जिसको अकेले अलग पूजा करनी है वो कर सकता है। वेल, दोस्तों, ये देखकर reeva पूरी तरीके से उदास हो जाएगी, क्योंकि उसको दिखेगा ishaan savi का हाथ पकड़कर gudi padwa की पूजा कर रहा होगा। कहानी में आने वाला है बहुत बड़ा twist. कितने एक्साइटेड हैं आप, हमें कमेंट्स में आप ज़रूर लिखकर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।